हे दोस्तों, कभी कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में इस तरीके के सेंटेंसेस को बोलते हैं, जहाँ पर हम लोग कहते हैं वह पढ़ता होगा, वह आता होगा, वह खेलता होगा, वह अभी सोता होगा। एक्चुअली ये सेंटेंसेस जो है मेरे एक व्यूवर के द्वारा पूछा गया था कि सर इसको इंग्लिश में किस तरीके से बोला जाता है, तो आइए जान लेते हैं। तो इस तरीके के सेंटेंसेस को बोलने के लिए हम लोग मे बी का यूज करते हैं, क्योंकि यहाँ पर पॉसिबिलिटी दिखाया जा रहा है। प्रेजेंट में कोई काम होने की संभावना है कि वह पढ़ता होगा। यहीं पर हम लोग हैं तो आइडिया लगा रहे हैं, किसी को बता रहे हैं, आइडिया लगाते हैं, ठीक है, कि कोई काम यह कर रहा होगा, तो पॉसिबिलिटी संभावना को दिखा रहे हैं। तो स्ट्रक्चर क्या हुआ, सबसे पहले राइट करेंगे सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को राइट करने के बाद लगाएंगे मे बी, उसके बाद वर्ब का आईएनजी फॉर्म और लास्ट में अदर वर्ड्स को राइट कर देंगे। वेल, आपको लग रहा होगा मे बी का यूज किया जाता है वह पढ़ रहा होगा, इस तरीके के सेंटेंसेस में। कहने का मीनिंग वही है कि वह पढ़ रहा होगा, मतलब वह पढ़ता होगा। मीनिंग अलग अलग है, लेकिन हिंदी में हम लोग क्या करते हैं, अलग अलग तरीके से बोलते हैं, बट इंग्लिश में इसका इसी सिचुएशन में यूज होता है मे बी की तरह। इसका देखिए इसको किस तरीके से ट्रांसलेट करेंगे, वह पढ़ता होगा, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे ही मे बी रीडिंग, वह पढ़ रहा होगा, इसको भी यही बोलेंगे ही मे बी रीडिंग या he may be studying. Next sentence, कभी कभी हम लोग ऐसे सेंटेंस बोलते हैं, वो आता होगा या वह आ रहा होगा प्रेजेंट टाइम में, इसके लिए बोलेंगे he may be coming, he may be coming. Next sentence, वह अभी खेलता होगा, वह अभी खेलता होगा या वह अभी खेल रहा होगा, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he may be playing right now, he may be playing right now या he may be playing now, now से भी काम चल सकता है। नेक्स्ट सेंटेंस, वो अभी सोता होगा या वो अभी सो रहा होगा, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he may be sleeping right now, he may be sleeping right now. Next sentence, sir पढ़ा रहे होंगे या सर पढ़ाते होंगे, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे sir may be teaching, sir may be teaching. Hey guys, इससे जुड़े मैं आपको एक सेंटेंस देता हूँ, इसको ट्रांसलेट कीजिए, राइट कीजिए कमेंट बॉक्स में। यदि आप कोई गलती करेंगे तो मैं आपको करेक्ट करके बता दूंगा। दोस्तों वीडियो कैसी लगी थी, अच्छी लगी थी एक लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकॉन को वेट कर ले ताकि मेरा रोज आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलती रहे। तो मिलते हैं इसी तरह के एक और मजेदार लेसन में। Till then keep practicing, keep smiling, have fun, take yourself, bye bye.